दोस्तों Simple Energy ये जो कंपनी है ये ElectricScooter मैन्युफैक्चर करती है इंडिया के अंदर। वैसे तो इस कंपनी के तरफ से ज़्यादा कुछ अपडेट्स अभी का डेट में नहीं आता है, लेकिन अभी जो है Simple Energy की तरफ से कुछ न्यू अपडेट्स सामने आई है। वहीं पे OLAElectric का न्यू इवेंट जो कि हर साल फिफ्टींथ अगस्त यानी 15 अगस्त को हमें देखने को मिलती है, उसके रिलेटेड भी कुछ नई अपडेट्स अभी सामने आई है। और इन सारे अपडेट्स के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसे और नए वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि आपको हमारे ऐसी वीडियोस मिले सबसे पहले। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें Simple Energy कंपनी के बारे में, तो आप में से जितने भी लोग Simple Energy की तरफ से आने वाला ElectricScooter को बुक किए हैं या फिर वेट कर रहे हैं कि यह कंपनी आपके सिटी में कब तक आएगा और डिलीवरीज कब तक स्टार्ट होगी, तो आपका इंतजार बहुत ही जल्द खत्म होने वाला है, क्योंकि इस कंपनी को एक बहुत ही बड़ा फंडिंग मिल चुकी है। और ये जो फंडिंग है ये ट्वेंटी मिलियन डॉलर्स की है, तो काफ़ी बड़ा फंडिंग हो जाती है कोई भी एक new electric vehicle manufacturing company के लिए। हालांकि इससे पहले भी Simple Energy को ऐसे कई बड़े फंडिंग्स मिल चुकी है, लेकिन कंपनी जो है उस फंडिंग को ठीक तरह से शायद काम में नहीं लगा पाई। वहीं पर कंपनी ने इस फंडिंग को सबके साथ शेयर भी किया है और कंपनी ने यह कहा है कि इस फंडिंग के जरिए इनका जो प्रोडक्ट्स आती है SimpleOne और सिंपल डॉट वन, इन स्कूटर्स का प्रोडक्शन को और भी ज़्यादा एक्सपेंड करेंगे और इंडिया के अदर सिटीज़ में भी इन स्कूटर्स के जो डीलरशिप्स है उनको एक्सपेंड करेंगे। और लास्टली इस फंडिंग के जरिए कुछ नए प्रोडक्ट्स पर भी कंपनी काम करने वाली है। वहीं पे C N B C T V eighteen channel में Simple Energy का सीईओ सुभाष राजकुमार का एक इंटरव्यू आया था और इस इंटरव्यू में इन्होंने ये कहा है Simple Energy के बहुत सारे डीलरशिप्स और शोरूम्स को बहुत सारे सिटीज में ये लोग ओपन करने वाले हैं। तो इसमें इन्होंने ये कहा है कि आंध्र प्रदेश, चेन्नई, गुजरात, महाराष्ट्र और केरला के अंदर ये लोग जो है अपना न्यू शोरूम को ओपन करने वाले हैं। और नॉर्थ इंडिया की अगर बात करें तो दिल्ली जो है ये सबसे पहला सिटी बनने वाली है जहाँ पे Simple Energy अपना शोरूम जो है ओपन करने वाली है। और ये जो शोरूम है सितंबर 2024 के एंड तक जो है हमें देखने को मिल सकती है। हालांकि इससे पहले भी इन्होंने बहुत बड़े-बड़े वादे किए थे, लेकिन उन सबको वो पूरा नहीं कर पाया। तो अभी देखने वाली बात यह होगी कि ये जो प्रोमिसेस ये जो कर रहे हैं अभी, ये कितना हद तक जो है सही होता है। और अभी Simple Energy की तरफ से जो भी स्कूटर आती है SimpleOne और सिंपल डॉट वन, इनका जो प्राइस है ये एक लाख रुपए से कहीं ज़्यादा है। और इस कंपनी का जो कॉम्पिटिटिव कंपनीज है जैसे OLAElectric, बजाज चेतक या फिर अगर हम लोग एथर की बात करें तो इन सारे कंपनीज का जो है एक लाख रुपए के अंदर स्कूटर हमें देखने को मिल जाती है इंडियन मार्केट के अंदर। तो हो सकता है Simple Energy की तरफ से भी हमें एक लाख रुपए के अंदर जो एक NewScooter देखने को मिल जाए। चलिए अब अगर नेक्स्ट अपडेट की बात करें जो कि OLAElectric की तरफ से है, तो फिफ्टींथ अगस्त को OLAElectric की तरफ से एक न्यू इवेंट हमें देखने को मिल जाएगी, जहां पे हम लोगों को OLAElectric का दो न्यू बाइक्स देखने को मिल सकती है। और ये जो बाइक है एक रोडस्टर स्टाइल का बाइक होने वाली है। हाल ही में OLAElectric का सीईओ भावेश अग्रवाल जी का ट्विटर हैंडल में हमें इस बाइक का एक फोटो देखने को मिला था, जहां पे हम लोग इस बाइक का कंट्रोलर, बैटरी वगैरह देख सकते हैं। साथ ही थ्री सेकंड्स का एक वीडियो भी हमें देखने को मिला था, जहां पे इस बाइक को राइड करते हुए भी थोड़ा सा देखा गया। और हो सकता है फिफ्टींथ अगस्त का इवेंट में OLA ELECTRIC अपना मूव ओएस फाइव को भी अनवील कर सकती है। और मूव ओएस फाइव के अंदर हमें काफी कुछ नए फीचर्स देखने को मिलेंगे, जैसे वॉइस कंट्रोल और ओला का जो एआई सिस्टम है जिसको कृत्रिम बोला जाता है, उसका भी फीचर हमें इस मूव ओएस फाइव में देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस ओएस के अंदर आपको कई सारे ओटीटी ऐप्स जैसे यूट्यूब और भी कई सारे वीडियो ओटीटी ऐप्स देखने को मिल सकती है। तो यही था SimpleEnergy और OLA ELECTRIC की तरफ से आने वाला कुछ न्यू अपडेट्स। वैसे आपको अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.